यहां पर आप देख रहे हैं जो तस्वीर यह सोमनाथ मंदिर की है तो जैसा कि आप सबको पता है कि जो आयोध्या का राम टेंपल है उसका इनौगरेशन हो चुका है प्रान प्रतिष्ठा जो है वो 22 जन्वरी को प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी जी के द्वारा जो है वो कहीं जश्न मनाया है पूरा का पूरा भारत हर कोई जो है वो इस तरीके से मतलब आयोध्या में ये 500 साल का लगातार जो लड़ाई रहा है जो एक इन्वेडर ने बेसिकली बाबर जिसको हम इन्वेडर ही कहेंगे जो फॉरें पावर जो भारत में इंटर करके और किस तरीक से कहीं न कहीं आप देखेंगे तो इलहाबाद हाई कोट का वर्डिक और बाद में सुप्रीम कोट का वर्डिक जिसके बाद सुप्रीम कोट ने पूरी तरीके से कहा कि ये जो साइट है वहाँ पर अयोध्या का राम मंदिर होना चाहिए और इसके बाद में आप देखेंग यहां पर राष्ट्रपती को करना चाहिए ठीक है तो इस तरीके की तमाम बाते निकल करके आई और इन सब बातों को हम डिसकस करेंगे कि हिस्ट्री में आपको ले करके चलते हैं यह सोमनात मंदिर है और यह वाना जाता है कि बगवान शिफ का सबसे पहला जो जोते लिंग है 12 जोते लिंग में से एक वो यहां पर स्थित है ठीक है इसी के साथ साथ में यह आप देखेंगे तो बगवान कृष्ण भी अपने अं इसके जो है वो चंदरकांत सोमपुरा है और इसके जो मंदर के मतलब जो मूर्ती है उसका जो सकल्पटर है वो अरुन योगी राज है इस तरीके से भी आप ध्यान रखेंगे नागरा स्टाइल ऑफ टेंपल आर्किटेक्चर है और अरोध्या जो है वो सर्यू रिवर पर स प्रसिदेंट जो राजन्दर परशाद भारत के पहले वह राष्ट्रपती इनाउगरेटिंग अब यह क्या हूँ ऐसा क्या हुआ कि नहरू जो है वो यहां पर उन्होंने राजन्दर प्रशाद जी को जो है वह उपोस कर रहा है तो इसके बारे में हम यहां पर जानेंगे ठीक है तो इस तरीके से आप देखेंगे कि भई बेसिकली उसी पॉइंट को यहाँ पर रिलेट की इनोगरेशन वाली सारी बाते अब सोमनाथ आपको पता है कि बेसिकली यह गुजरात का जो जूनागर है उसका हिस्सा हुआ करता था और आजाद भारत में आपको पता है कि जब भारत देश आजाद हुआ तो जूनागर, हैदराबाद, कश्मीर यह वो परिटरी थे जो भारत का हिस्सा नहीं बनना चाह र गया सरदार पटेल का इसमें immense contribution रहा है और referendum से उसको भारत का हिस्सा बनाया गया अब इसी के साथ साथ में आप देखेंगे कि फिर वहां से जो है basically हिंदू pilgrimage का ये बहुत important इक रहा है सोमनाथ और इसी के साथ साथ में मंदिर जो है वो निर्मान करा गया और मंदिर निर्मान क के बात में आप देखेंगे तो जब मंदिर निर्मान चालो हुआ था तो सरदार पटेल जो है basically उनका निधन हो चुका था बीच में तो इसलिए लोगों ने जो मतलब इंविटेशन था वो प्रेसिडेंट राजंदर प्रशाद जी को दिया जो वो स्विकार कर लिये थे और जिसके ओपूज में नेरु जी ने कहा कि आप ये क्या कर रहे हैं basically कही न कहीं देश में unemployment, poverty, inflation या सभी topics है जिस पर बात करना चाहिए जिस पर आपको ध्यान देना च आपको ध्यान रखना है कि महमूद अफ गजनी जो है basically वो एक invader रहे है इस मंदिर के ऊपर बात में आप देखेंगे तो not all muslim rulers opposed it historian Romila Thapar जो है उन्होंने अपने किताब सोमनाथ the many voices of history देखे कभी भी आप means का answer लिखे तो इस तरीके सा आप लिख सकते है कि historian Romila Thapar की कि 16th century में अकबर जो है उन्होंने permit करा था worship of the link जो बगवान शिफ का जो link है इन सूमनाथ temple and appointed officers to administer it तो अकबर काफी neutral रहे है हमको पता है religious में तो कहीं ना कहीं यहाँ पर तो वो काफी बहतर ढंग से ले करके चले इसके बाद आप देखेंगे तो अबूल फजल ने भी बत रहे हैं तो एक तरफ हमने देखा कि एक बर यहां पर support कर रहे हैं दूसरी तरफ हमने देखा कि अबूल फजल में जो लिखा गया है वह मतलब अबूल फजल ने किस तरीके से उन चीजों को यहां पर एक अलग तरीके से जुड़ा है इसी के साथ में आप देखेंगे तो basically basically आपको देखने को मिल जाएगा कि कितनों का यहां पर जो है वो ब्लड भी life देखने को आपको मिलेगा तीन generations के बाद और अरंग जेब जब आते हैं तो वह order देते हैं कि destroy करो आप और इसी के साथ साथ में आप देखेंगे तो further यह order को आगे बढ़ाते हैं 1706 basically जहां पर फ मस्जिद और फिर अब इसके बाद में आप देखेंगे तो gradually टीजे जो है वो 1782 में Maratha Queen Ahilia by Holker जो है वो small temple उस site पर बनाती हैं और फिर temple जो है वो इसलाम धर्म में वो मानते हैं कि भई मतलब हिंदूस जो है basically इसलाम's excesses on हिंदूस ऐसा माना गया कि और उस पर British Governor General जो थे व और इसलिए retaliator strike जो है वो carry out किया गया और इसी time पे और सोमनात के जो gates से वो basically मतलब महमूद अफगजनी जो है वो surface करता है और इस तरीके से आप देखेंगे कि sandalwood gates वगेरा भी मतलब यह सारे यहाँ पर बाते लिखी गई है ठीक है तो यह तो यहाँ पर हमने देखा कि Britishers क और इसके बाद में वो इसको avenging of an insult मानते हैं और फिर आप देखेंगे तो यह Princess of Chiefs को जो है वो proclamation देते हैं जहां पर वो कहते हैं कि हमारी जो virtuous army है वो bear करती है gates of the temple of Somnath in triumph from Afghanistan और इस तरीके से आप देखेंगे तो बहुत सारी यहाँ पर चीजे आती है फिर दीरे आपको प लोगों के contribution से मंदिर का निर्मान कराया जाएगा और फिर लोगों के contribution से मंदिर का निर्मान हुआ सोमनात सरकार जो इस वक्त थी बेसिकली वहां पर स्थित तो उन्होंने भी 5 लाग का योगदान जो है वो दिया और इसके बाद में केयम उनशी और इस तरीके से आप द्यान जो है वह किनी और चीजों पर होना चाहिए ना के ऐसी चीजों पर और इसके बाद में राजेंदर प्रशाद जी जो है उनकी बात नहीं सुनते हैं और वो बिल्कुल जाते हैं तो यह पूरा का पूरा कहानी रहा है कि किस तरीके से हाँ पर हिस्ट्री में भी आपने देखा होगा कि ये जो event है वो बहुत important हो जाता है नाव सोमनाथ temple जो है वो कही ना कहीं काफी important हो जाता है prelims के perspective से भी तो आपको उसके बारे में भी पढ़ना है ठीक है कहीं ना कहीं वो आपको ध्यान रखना है कि सोमनाथ मंदिर से भी जुड़ा हुआ अगर सवाल आता है तो आपको वो गलत नहीं करना है और साथ-साथ में आपको हम यहाँ पर यह समझाने की कोशिस कर रहे हैं कि देखिए यह चीजे जो है वो अभी current में हो किस तरीके से हम इसको history में relate कर रहे हैं तो यह आपको ध्यान रखना है ठीक है बाकी कि यहाँ पर साथ-साथ में जो भ आउट करते रहिएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाइ टेक क्यार और जय हिंद